हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? तो आज हम इस चैप्टर, जो फर्स्ट चैप्टर है the life cycle of animal, इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। इसके यहाँ पे एक्सरसाइज है वो करेंगे, ठीक है। तो आप लोग नोटबुक, पेंसिल या पेन लेके बैठ जाओ और फटाफट लिख लेना आप। तो देखो यह है थिंक एंड टेल, मतलब यहाँ पे हमें खाली बताना है। पहला क्या है question, it takes 20 to 22 days for a chick to emerge from an, from a hen's egg. मतलब एक जो चूजा रहता है मुर्गी का बच्चा, उसको 20 से 22 दिन लगता है अंडे से बाहर आने में। Would the young ones of other birds also take the same number of days to hatch? मतलब क्या और भी जो जानवर रहते हैं, जो बच्चे रहते हैं जैसे और जानवर के, क्या वो भी अंडे से बाहर ऐसे 20 से 22 दिन में ही आते हैं? नहीं, वो लोग हर एनिमल अलग अलग टाइम पे अंडे से बाहर आता है। जब मुर्गी का बच्चा 20 टू 20 डे, 2 डेज में, और जैसे कि स्पाइडर भी अंडे देते हैं तो उसके बच्चे हो सकता है 10 से 12 दिन में बाहर आए, तो सब अलग अलग डेज पे बाहर आते हैं। यू मस्ट, अब सेकंड क्या है, you must have seen dragon flies hover over grass. मतलब हम ड्रैगन फ्लाइज जो रहते हैं, ये देखो इसको ड्रैगन फ्लाइज बोलते हैं, वो ग्रास पे जैसे उड़ती रहती है, हम देखते हैं। We which stage of their life cycle is this, the egg, larva, pupa और अडल्ट। ये कौन सा स्टेज रहता है? ये रहता है अडल्ट, इसको हम अडल्ट स्टेज बोलते हैं, ठीक है। When you take a bunch of a leaf, leafy vegetables to sort it, you may find holes of different sizes in the leaf. मतलब जो हम जो नहीं पत्ते रहते हैं, सब्जी के पत्ते हम लेते हैं तो उसमें देखो हमें छोटे छोटे होल दिखते हैं। Some leaves may have been nibbled at the edge, मतलब कुछ कुछ रहते हैं कोने कोने पे भी का, ऐसे काटे हुए रहते हैं। What do you think is the reason for that? तो क्या रीजन रहता है उसका कि वो बीच में होल रहता है, छोटे छोटे काटे हुए रहते हैं। तो हमने वो पढ़ा था चैप्टर में। देखो यहाँ पे ये देखो, ये है जो, ये जो कैटरपिलर है, ये जब आता है अंडे से बाहर तब ये पत्ती को खाता है, कोने से खाता है, क्योंकि बहुत भूखा रहता है, फटफट खाता है बड़ा होने के लिए। तो इसका रीजन ये है, जो कैटरपिलर है वो पत्ती को खाया रहता है, तो इसके लिए वो पत्ती में होल रहता है और कटी हुई रहती है। अभी हमको करना है fourth question, when you shell, when you shell peas you sometimes see a tiny green living things inside the pod. Peas मतलब क्या, जो मटरफली नहीं रहती है, जब भी हम उसको छीलते हैं तो हमको उसके अंदर छोटा सा ग्रीन ग्रीन नहीं कुछ दिखता है, ग्रीन ग्रीन कोई कीड़ा दिखता है। Which of the four stages of the life cycle of an insect are they? मतलब वो कौन सा स्टेज रहता है इंसेक्ट का? तो हमको देखो वो जो ग्रीन ग्रीन छोटा सा रहता है वो क्या रहता है, वो रहता है कैटर, कैटरपिलर। अभी हमको करना है answer in brief, true और false and fill in the blanks. इसका मैंने लिख के रखा है, मैं आपको दिखाता हूं।
स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो हम क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, तो इसको आप लिख लेना। फिर बी क्या है, आंसर इन ब्रीफ। पहला क्वेश्चन क्या है, why must the hen sit on her egg, मतलब मुर्गी अपने अंडे पे क्यों बैठती है। तो देखो इसका आंसर है, a hen sits on her egg because warmth is necessary for the chicks to grow inside the egg. मुर्गी अंडे पे बैठती है इसलिए क्योंकि मुर्गी अंडे को गर्मी बहुत जरूरी है ताकि अं-, अंदर जो चूजे हैं मुर्गी के बच्चे वो बड़े बड़े हों। सो आफ्टर लेइंग देम, तो अंडे देने के बाद the hen sits on the egg to keep them warm. तो अंडे देने के बाद इसलिए मुर्गी अंडे पे बैठती है ताकि वो गर्म हो। अभी सेकंड क्वेश्चन क्या है, Why does a hen becomes aggressive when she is hatching her egg? मतलब मुर्गी बहुत गुस्से वाली क्यों बन जाती है, बहुत हरदम हमला क्यों करती रहती है जब वो अंडे पे बैठी रहती है। तो उसका आंसर है when a hen is hatching her egg, मतलब जब मुर्गी अपने अंडे पे बैठती है उसको गर्म करने के लिए, she became aggressive for the fear of their safety. मतलब अपने बच्चों की जो अंडे रहती है, अंडे के अंदर बच्चे, उनकी हिफाजत के लिए बहुत गुस्से में हो जाती है, बहुत एग्रेसिव हो जाती है। She attacks anyone who tries to go near the egg, मतलब वो कोई भी जो अंडे के करीब जाने की कोशिश करता है उस पर अटैक कर देती है। तो ये वजह है जब मुर्गी बहुत गुस्से में हो जाती है। Which are the four stages of the life cycle of a butterfly. तो बटरफ्लाई के चार स्टेज क्या है, जब वो बड़े होते हैं उनके चार स्टेज क्या है। तो हमने, हमने चैप्टर में पढ़ा था, उसका आंसर क्या है, the four stages of the life cycle of a butterfly are egg, larva, pupa and adult. तो ये चार स्टेजेस हैं। ये बटरफ्लाई पहले एग में रहता है, फिर लार्वा बनता है, फिर प्यूपा में रहता है, फिर जाके एकदम बड़ा ब्यूटीफुल बटरफ्लाई बन जाता है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, which changes takes place inside the chrysalis of the plain tiger butterfly. मतलब जो प्लेन टाइगर बटरफ्लाई है जब क्राइसिलिस में रहता है, जो नहीं अपने देखो वो जो पेड़ रहता है उस पर अपने आप को ऐसे टांग लेता है, एक बहुत ही थ्रेड जैसा उसके अंदर अपने आप को बंद कर लेता है, तो उसमें क्या चेंजेस आते हैं वो टाइम पे, तो देखते हैं। इनसाइड द क्राइसिलिस, मतलब वो क्राइसिलिस जो रहता है धागे जैसा, उसके अंदर जब रहता है बटरफ्लाई, तो important changes takes place in its body. तो मतलब बहुत ही जरूरी महत्वपूर्ण चेंजेस उसके अंदर आते हैं उसकी बॉडी में। The growth of the, the growth of the plain tiger gets completed inside the chrysalis. मतलब जो बटरफ्लाई रहती है ना, तो पूरी तरीके से क्राइसिलिस के अंदर बड़ी हो जाती है, जैसे उसको पंख मिलते हैं, पैर मिलते हैं, वो सब। Then the adult butterfly emerges out from the chrysalis. तो एक बड़ी बटरफ्लाई क्राइसिलिस से बाहर आती है। पहले देखो उसके अंदर एक क-, कैसे कैटरपिलर की तरह कोई अंदर बंद होता है, लेकिन जो बाहर आता है एकदम ब्यूटीफुल बटरफ्लाई बन के बाहर आता है। अगला क्वेश्चन क्या है, ट्रू और फॉल्स।
फर्स्ट क्वेश्चन है, a lamb emerges from an egg. Lamb मतलब क्या रहता है? बकरी का बच्चा। तो बकरी का बच्चा अंडे से बाहर आता है क्या? नहीं, बकरी तो अंडे नहीं देती है, तो ये फॉल्स हो गया, मतलब गलत है। We can not easily see the eggs of an ant because they are very tiny. मतलब हम मुर्गी, हम ये चींटी जो है, चींटी, उसके अंडे नहीं देख पाते हैं क्योंकि वो बहुत छोटे रहते हैं। तो ये ट्रू हुआ ना, सही है ये। When the caterpillar emerges from an egg it is not very hungry. ये ट्रू है या फॉल्स? ये फॉल्स है, गलत है। मत क्यों? क्योंकि जब देखो हमने पढ़ा है, जब कैटरपिलर अंडे से बाहर आता है वो बहुत भूखा रहता है, जो पत्ती पे वो आता है, जो लीफ पे, वही लीफ वो खाने लगता है जल्दी जल्दी वो पत्ती। तो इसके लिए ये फॉल्स हो गया, गलत है। अब देखो अगला क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब यहाँ पे हमें ये जो, अ, खाली जगह है वहाँ पे आंसर लिखना रहेगा। पहला क्वेश्चन क्या है? The female butterfly lays dash on the leaf of the plant. तो क्या रहेगा? लेग्स, सॉरी एग्स। तो ब-, जो फीमेल बटरफ्लाई रहती है वो क्या करती है? ए, पत्ती पे एग देती है, ठीक है, अंडे देती है। The larva of a butterfly is called dash caterpillar. ठीक है, जो लार्वा रहता है उसको दूसरा नाम हम क्या देते हैं? कैटरपिलर बोलते हैं, जो आपने देखा होगा। तो स्टूडेंट्स इसके अब क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हो गए ये चैप्टर के, तो आप फटफट इसको लर्न कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करो। अब अगले वीडियो में हम सेकंड चैप्टर करेंगे इन्वायरमेंटल स्टडीज का। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, वीडियो को शेयर करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो इसे और सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए गुड बाय।